में एक धर्मांतरित व्यक्ति का मौत हो गया और मौत होने के बाद उसको गांव में ही दफन किया गया। लेकिन ग्रामीणों का ये मानना है कि यहाँ आदिवासी रीति रिवाज से होना चाहिए, जिसको लेकर विरोध किए और जो धर्मांतरित परिवार का शव है उसको निकाल के ईसाई जो धर्मांतरण हुआ है उस जगह पर दफन किया जाए, जिसको लेकर।
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। मेरे प्रियो, एक बहुत ही बड़ी घटना छत्तीसगढ़ में घटी। वहाँ पर एक मसीही का मृत्यु हो जाता है अस्पताल में, लेकिन वहाँ के कुछ लोग उनको दफनाने नहीं देते कि यहाँ पर जो Christian है उनको दफनाया नहीं जाएगा। इस प्रकार से एक बहुत बड़ा एक बात घटना छत्तीसगढ़ में घट गई। लेकिन जो जिनका मृत्यु हो गया था वो Christian थे, उनके बेटे ने High Court में अपील की और High Court ने कार्रवाई करते हुए कहा कि उनके शव को गांव में दफनाने दिया जाए और पुलिस प्रशासन की सुरक्षा के तहत यह आदेश दिया High Court ने कि पुलिस प्रशासन उनकी सुरक्षा करे, उनके साथ रहे, कोई भी गड़बड़ी नहीं होना चाहिए और बड़े सम्मान के साथ उनके शव को उनके गांव में जहां पर वो चाहते हैं वहां पर दफना दिया जाए। इस प्रकार से ये घटना छत्तीसगढ़ में घटी और High Court ने यह निर्णय दिया है, मसीही लोगों के पक्ष में ये निर्णय दिया है और सभी के मुंह को चुप करा दिया है। जी हाँ, जो लोग बहुत ज़्यादा इस प्रकार से आ, मसीही लोगों को टारगेट कर रहे थे कि यहाँ पर जो Christian लोग हैं उनको दफनाने नहीं दिया जाएगा, अगर वो अपने मूल धर्म में वापस आ जाते हैं तो उनको दफनाने दिया जाएगा, इस प्रकार से बहुत सारी बातें वहाँ पर हुआ। लेकिन आ, जो मसीह Christian भाई था वो High Court में गया और वहाँ पर सुनवाई की गई और सुनवाई Christian के पक्ष में हुई और बतौर पुलिस की सुरक्षा में उनके पिताजी के जो अंतिम संस्कार, उनको के पिताजी जो Christian थे उनकी मृत्यु हो गई थी, बड़े सम्मान के साथ बड़े आदर के साथ उनको जो दफन विधि है वो किया गया। दैनिक भास्कर न्यूज़ के अनुसार बताया जा रहा है कि ईसाई धर्म के व्यक्ति का शव दफनाने की अनुमति, High Court ने बस्तर एसपी को दिए सुरक्षा मुहैया कराने के निर्देश, बेटे की याचिका पर तत्काल सुनवाई की गई। छत्तीसगढ़ High Court ने छुट्टी के दिन बेटे की याचिका पर तत्काल सुनवाई करते हुए उनके मृत पिता के शव को धार्मिक मान्यता के अनुसार दफनाने की अनुमति दी। एसपी बस्तर को उसके लिए सुरक्षा देने के निर्देश दिए गए हैं ताकि हिंदू बहुल जो गांव है अंतिम संस्कार के वक्त कोई भी ऐसी घटना ना घटे। जानकारी के मुताबिक याचिकाकर्ता सार्थिक कोराम के पिता ईश्वर कोराम को सांस लेने में तकलीफ के चलते बस्तर जिले के अमरपाल अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां इलाज के दौरान उनकी मृत्यु हो गई। याचिकाकर्ता और उनके परिवार मसीही धर्म को मानते हैं और उनका प्रचार प्रसार करते हैं। पिता की मौत के बाद जब वे शव ग्राम छिंदबहार ले जाने की व्यवस्था एम्बुलेंस में कर रहे थे, तब थाना प्रभारी ने उन्हें रोका और उन्हें ग्राम छिंदबारा में शव को नहीं दफनाने की बात कही कि अगर वहां पर आप दफनाएंगे तो आपके साथ बहुत गलत होगा। अधिकारियों के चक्कर लगाता रहा युवक। थाना प्रभारी ने युवक को कहा कि छिंदबहार गांव हिंदू बहाल है और वहां ईसाई धर्म के लोगों के अंतिम संस्कार के लिए अलग से कोई जगह नहीं है।
इसलिए वो कहीं और अपने पिता को दफनाए। इस पर याचिकाकर्ता ने एसएचओ पीएस से अनुरोध किया कि पिता के शव को ग्राम छिंदबहार ले जाने की अनुमति दी जाए, मगर उन्हें अनुमति नहीं मिली। High court ने अवकाश के दिन सुनवाई की। स्तर कलेक्टर और एसपी को भी आवेदन किया गया, लेकिन संबंधित अधिकारियों ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। शव मेडिकल कॉलेज अस्पताल जगदलपुर की मुर में पड़ा रहा। इसके बाद बेटे ने High Court में अर्जेंट हियरिंग का अनुरोध किया। जस्टिस राकेश मोहन पांडे की बेंच ने ये सुनवाई करते हुए कहा। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि अपने पिता के शव को दफनाने भारत के संविधान अनुच्छेद 21 के तहत याचिकाकर्ता का मौलिक अधिकार है। याचिकाकर्ता और उनका परिवार ईसाई धर्म को मानता है, इसलिए थाना प्रभारी ने उनके ने उनके पिता के शव को ग्राम गांव में दफनाने से रोक दिया था, जबकि परिवार गांव में ही अपनी जमीन पर शव को दफनाना चाहते हैं। जस्टिस राकेश मोहन पांडे ने मेडिकल कॉलेज जगदल तक ईश्वर का शव याचिकाकर्ता को सौंपने का निर्देश दिया। याचिकाकर्ता को किसी भी कानून से बचने के लिए अपने पिता के शव को ग्राम गांव में दफनाने, गांव में अपनी जमीन पर दफनाने की अनुमति दी गई। पुलिस अधीक्षक बस्तर को भी यह निर्देश दिया गया कि याचिकाकर्ता को कि याचिकाकर्ता को उचित पुलिस सुरक्षा प्रदान की जाए ताकि वे शव को शालीनता से दफना सके। बड़े आदर और बड़े सम्मान के साथ दफनाया। इस प्रकार की घटना घटी थी, लेकिन High Court ने ये आदेश दिया है मेरे प्यारों। इसलिए जो कानून है का सहारा ले, कानून के तहत आप कार्य को करें, आप रिपोर्ट कर सकते हैं, आप कंप्लेन कर सकते हैं, कानून हमेशा आपके साथ रहेगा।